नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में है मध्यप्रदेश जेल प्रहरी के लिए मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का एकीकरण किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष हुआ था एकीकरण? तो इसका आंसर दोस्तों 1956 में मध्य प्रदेश का एकीकरण किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश कितने संभागों में विभाजित है या फिर मध्य प्रदेश में वर्तमान में कितने संभाग हैं? तो दोस्तों वर्तमान में मध्य प्रदेश में 10 संभाग हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से देश में मध्य प्रदेश का स्थान कौन सा है? दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का स्थान देश में छठवां स्थान है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? राजकीय वृक्ष क्या है? दोस्तों बरगद का वृक्ष मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है या फिर लोकसभा सीटें कितनी है मध्य प्रदेश में? दोस्तों तो लोकसभा सीटें हैं 29। इसके बाद नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? दोस्तों मध्य प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या है 11। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है या फिर विधानसभा सीटें कितनी है? तो दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर है 230 सीटें हैं मध्य प्रदेश विधानसभा की। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र इसमें से कौन सा था? दोस्तों सबसे पहले प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र था ग्वालियर अखबार। दोस्तों यह दैनिक नहीं, यह साप्ताहिक हुआ करता था। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों प्रथम अध्यक्ष थे श्री प्रकाश चंद्र सेठी। दोस्तों यह योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष थे। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की सीमा अधिकांश भाग किस राज्य में मिला हुआ है? मध्य प्रदेश की सीमा का अधिकांश भाग किस राज्य में मिला हुआ है? या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से लगती है? तो इसका आंसर दोस्तों उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश राज्य के साथ मध्य प्रदेश सर्वाधिक सीमा साझा करता है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने प्रतिशत है? तो दोस्तों इस परसेंट है 9.38% है मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का।
इसके बाद नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक निर्भरता किस ऊर्जा साधन पर है? दोस्तों यह ताप विद्युत ऊर्जा पर निर्भर है। सर्व मध्य प्रदेश सर्वाधिक यानी कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक ताप विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है या फिर इसका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, राजघाट विद्युत परियोजना किस नदी पर है या राजघाट परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों यह बेतवा नदी पर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की किस जनजाति में घोटुल प्रथा पाई जाती है? घोटुल प्रथा पाई जाती है। तो दोस्तों यह मुंडिया जनजाति में पाई जाती है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के बीच से गुजरने वाली कर्क रेखा किस नदी के समांतर होकर गुजरती है? तो किस नदी के समांतर होकर गुजरती है? यह नर्मदा नदी के समांतर होकर गुजरती है। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान देश में प्रथम नहीं है? तो दोस्तों यह कपास के उत्पादन में प्रथम नहीं है, बाकी दलहन, सोयाबीन और चना में प्रथम स्थान रखता है देश में। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के भोपाल जिले के किस गांव को पूर्णतः सौर ऊर्जा पर आधारित बनाया गया है? दोस्तों यह कस्तूरबा ग्राम को सौर ऊर्जा पर आधारित बनाया गया है, पूर्णतः सौर ऊर्जा पर आधारित है कस्तूरबा ग्राम। इसके बाद नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में किस दुर्ग को भारत का जिब्राल्टर की संज्ञा प्रदान की गई है? जिब्राल्टर की संज्ञा प्रदान की गई है दोस्तों यह ग्वालियर दुर्ग को की गई है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में पंचायत राज व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? दोस्तों यह मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती ढांचा अपनाया गया है, तीन स्तरीय। दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों यदि इसमें कोई गलती हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में करके आप ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।